नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने यूट्यूब परिवार student elite में। प्यारे दोस्तों, जैसे हम आपके लिए प्रतिदिन jharkhand gk का एक मॉक टेस्ट लेकर आते हैं, उसी प्रकार आज भी हम आपके लिए jharkhand gk का एक मॉक टेस्ट लेकर आए हैं। इन मॉक टेस्ट के माध्यम से हम आपको बार-बार बोलते आ रहे हैं कि आप अपनी तैयारी को जांच सकते हैं। पहले आप मॉक टेस्ट को बना लें, उसके बाद वीडियो के माध्यम से आप सारे प्रश्नों का रिवीजन कर लें। पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा, जो student elite के नाम से ही है। वहां जाकर के पीडीएफ के माध्यम से पहले सारे प्रश्नों को आप बना लें, उसके बाद वीडियो के माध्यम से सारे प्रश्नों का आप रिवीजन करें प्रतिदिन। चलिए देखिए आज के मॉक टेस्ट का पहला सवाल, झारखंड राज्य की पूरब से पश्चिम की लंबाई कितनी है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चार सौ तिरसठ किलोमीटर। नहीं, झारखंड राज्य की पूरब से पश्चिम की लंबाई कितनी है? तो चार सौ तिरसठ किलोमीटर। प्रश्न संख्या दूसरा, झारखंड राज्य का उत्तर से दक्षिण विस्तार कितना है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तीन सौ अस्सी किलोमीटर। नहीं, तीन सौ अस्सी किलोमीटर। प्रश्न संख्या तीसरा, झारखंड का क्षेत्रफल भारत में कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दो दशमलव चार दो प्रतिशत। झारखंड का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो दो दशमलव चार दो प्रतिशत है। प्रश्न संख्या चार, झारखंड का, झारखंड राज्य का सर्वाधिक ठंडा स्थान कहाँ है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी नेतरहाट में। कहाँ? नेतरहाट। झारखंड राज्य का सर्वाधिक ठंडा स्थान कहाँ है? नेतरहाट में। प्रश्न संख्या पांचवा, झारखंड राज्य का सबसे ऊंचा क्षेत्र है। झारखंड में जो है सबसे ऊंचा क्षेत्र कौन सा है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नेतरहाट। नहीं, ठंडा और ऊंचा नेतरहाट। प्रश्न संख्या छह, झारखंड की कौन सी नदी कीकट नाम से प्रसिद्ध है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्या हो जाएगा? Option number D Punpun. Jharkhand की कौन सी नदी? पुनपुन नदी का नाम क्या है? कीकट। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सातवां, निम्न में से कौन सी नदी झारखंड राज्य की है? है ना, अब देखिए कौन सी नदी जो है झारखंड राज्य की है? तो उत्तरी कोयल भी झारखंड राज्य की है, दामोदर नदी भी झारखंड राज्य की नदी है, स्वर्ण रेखा नदी भी झारखंड राज्य की नदी है। तो आपका सबसे बेटर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। आगे बढ़िए प्रश्न संख्या आठवां, झारखंड में न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पाकुड़। कौन? पाकुड़ जिला। झारखंड में जो है वह न्यूनतम साक्षरता वाला, न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाला जिला है पाकुड़।
आगे बढ़िए प्रश्न संख्या नौ, झारखंड के किस जिले में सर्वाधिक महिला साक्षरता है? झारखंड का वैसा कौन सा जिला है जहां महिला साक्षरता जो है वह सबसे ज्यादा है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी रांची। क्या हो जाएगा? रांची। प्रश्न संख्या दसवां, किस जिले में न्यूनतम महिला साक्षरता है, यानी सबसे कम महिला पढ़ी लिखी साक्षर है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पाकुड़। क्या हो जाएगा? पाकुड़। प्रश्न संख्या ग्यारह, झारखंड में महिला साक्षरता का प्रतिशत कितना है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी छप्पन दशमलव दो एक प्रतिशत। क्या हो जाएगा? छप्पन दशमलव दो एक प्रतिशत। आगे बढ़िए प्रश्न संख्या बारह, झारखंड के किस जिले में सबसे कम जनसंख्या है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी लोहरदगा। नहीं, झारखंड के किस जिले में सबसे कम जनसंख्या है? तो लोहरदगा जिले में, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़िए प्रश्न संख्या तेरह, झारखंड के किस जिले में सर्वाधिक लिंगानुपात है? ऑप्शन नंबर ए पश्चिमी सिंहभूम। नहीं, झारखंड का कौन सा जिला है जहां सर्वाधिक लिंगानुपात है? ऑप्शन नंबर ए पश्चिमी सिंहभूम। प्रश्न संख्या चौदह, झारखंड में कुल कितने प्रखंड हैं? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दो सौ उनसठ, टू हंड्रेड फिफ्टी नाइन। झारखंड में कुल प्रखंडों की संख्या दो सौ उनसठ। प्रश्न संख्या पंद्रह, झारखंड के किस जिले में सर्वाधिक जनसंख्या है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी झारखंड का वह जिला रांची है जहां सर्वाधिक जनसंख्या है। प्रश्न संख्या सोलह, राज्य का सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी धनबाद, है ना। पुरुष साक्षरता वाला जिला जो है सर्वाधिक झारखंड राज्य में कौन है? धनबाद। प्रश्न संख्या सत्रह, झारखंड राज्य में कुल कितने अनुमंडल हैं? ऑप्शन नंबर सी पैंतीस। क्या हो जाएगा? पैंतीस अनुमंडल हैं। प्रश्न संख्या अठारह, झारखंड का राजकीय पशु कौन सा है? उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हाथी, एशियाई हाथी। जी आगे बढ़िए प्रश्न संख्या उन्नीस, झारखंड राज्य का राजकीय पक्षी कौन सा है? तो आपका उत्तर हो जाएगा कोयल। क्या हो जाएगा? कोयल। आगे बढ़िए प्रश्न संख्या बीस, झारखंड का राजकीय पुष्प कौन सा है? है ना, आपका उत्तर हो जाएगा पलाश। क्या हो जाएगा? पलाश, है ना। राजकीय पुष्प पलाश, पक्षी कोयल, जानवर हाथी। आगे बढ़िए प्रश्न संख्या इक्कीस, झारखंड में बेतला नेशनल पार्क की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ छियासी। कब हुआ था? उन्नीस सौ छियासी में। प्रश्न संख्या बाईस, झारखंड में कितने नए जिले बनाए गए हैं? आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी छह जिला जो है झारखंड में वह नया बनाया गया। प्रश्न संख्या तेईस, राज्य के किस जिले में तोप चाची झील स्थित है? ऑप्शन नंबर डी धनबाद। कौन सा जिला में? धनबाद। झारखंड का धनबाद जिला में तोप चाची झील स्थित है। प्रश्न संख्या 24, झारखंड से होकर कितने राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरते हैं? ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका, है ना, ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा क्या, है ना, ऑप्शन जो हो जाएगा आपका, है ना, झारखंड से होकर कितने राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरते हैं? ऑप्शन ए 13, कितना? 13 हो जाएगा। प्रश्न संख्या 25, किस जिले में राजमहल फासिल अभ्यारण्य स्थित है? ऑप्शन नंबर डी साहिबगंज। कौन सा जिला है? साहिबगंज जिला है जहां राजमहल फासिल अभ्यारण्य स्थित है। तो यह था आज के मॉक टेस्ट का टोटल 25 प्रश्न, जिसको हमने आपको क्लियर करवा दिया। इसी प्रकार का मॉक टेस्ट आपको हम प्रतिदिन देने का प्रयास करते रहते हैं और भी आपको बेहतर कंटेंट्स मिलता रहेगा। इसलिए अभी तक जो वीडियो को लाइक नहीं किए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों में साथ ही साथ शेयर भी करना ना भूलें। और जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए, ताकि जब भी इस प्रकार का वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पर जो है पहुंच पाए और उसका फ़ायदा आप उठा पाएँ। चलिए फिर मुलाकात होगा हम लोग का नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।